वाक्य में, इंग्लिश वाक्य में कैन या मे में कुछ भी दिख जाए तो समझ जाइए कि लास्ट में सकता है, सकती है या सकते आ सकते हैं, है ना? तो आखिर डिफरेंस क्या है इन दोनों में? अगर दोनों का मीनिंग एक ही है तो एग्ज़ाम्पल से समझते हैं। जैसे कि अगर मैं कैन के एग्जांपल लूँ, यू कैन लर्न इंग्लिश, आप अंग्रेज़ी सीख सकते हैं। कैन जो है माय फ्रेंड वो योग्यता दिखाता है, क्षमता दिखाता है, एबिलिटी को शो करता है। जैसे आप अंग्रेज़ी सीख सकते हैं तो ये क्षमता है ना, ये आपकी एबिलिटी है, ये आपकी योग्यता है, है ना? तो आप अंग्रेज़ी सीख सकते हैं। मे में क्या प्रॉब्लम है? मे जो है मीनिंग तो वही रहेगा, सकता है, सकती है, सकते हैं, सकता हूँ, है ना? मे में क्या ये इशू है? मे आई कम इन सर, ये ना बहुत ही पोलाइट होता है, रिक्वेस्ट होता है, क्या मैं अंदर आ सकता हूँ सर? बहुत ही रिक्वेस्ट के साथ ऑफिशियल यूज करते हैं, फॉर्मल यूज होता है मे का, है ना? May God bless you, may you live long, है ना? तो इस तरीके से इसको यूज करते हैं। मे मतलब सॉफ्ट स्पोकन के लिए यूज करते हैं हम लोग मे, और कैन जो है वो थोड़ा टाइट होकर के।